हाल ही में आप लोगों ने एक रिपोर्ट के बारे में सुना होगा, फूड वेस्ट इंडेक्स रिपोर्ट के बारे में। और याद रखिए, मुझे नहीं लगता है कि आप लोगों को आश्चर्य हुआ होगा। आप लोगों ने भी देखा होगा कि एक तरफ आप देखते होंगे कि लोगों के पास खाना नहीं है, दूसरी तरफ आप देखते होंगे कि कितना खाना बर्बाद चला जाता है, फेंक दिया जाता है। आप लोगों ने इस तरह की भी तस्वीरें देखी होंगी कि जो खाना फेंक दिया जाता है उसी में से लोग या बच्चे, गरीब बच्चे उठा के खाना खाते हैं उन्हीं निवालों को। तो आप समझ सकते हैं कि कितना खाना बर्बाद हो रहा है और एक तरफ कितने लोग भुखमरी से मारे जा रहे हैं। देखिए, कोरोना वायरस की वैक्सीन नहीं थी, इसलिए लोग अगर डेथ हुई है लोगों की तो उसमें हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं था। लेकिन याद रखिए, भुखमरी का ऑप्शन है, भुखमरी की दवाई है कि अगर लोगों को खाना उपलब्ध कराया जाए तो इतनी जो मौतें होती हैं इनको हम लोग रोक रोक सकते हैं एक तरह से। और आप लोगों को आश्चर्य होना भी चाहिए कि आप अपने घर में ही देखते होंगे कि अगर संपन्न परिवार से हैं तब आप देखते होंगे कि कितना खाना बर्बाद जाता है और कितना खाना फेंका जाता है। और दूसरी एक तरफ आप झुग्गी झोपड़ियों वालों के यहाँ देखिए कि किस तरह से अपनी ज़िंदगी का गुजारा बसर करते हैं। तो चलिए इस रिपोर्ट के बारे में पूरा जान लेते हैं और मुझे लगता है कि इस तरह के क्वेश्चंस बनते रहते हैं, परीक्षा के पॉइंट व्यू से भी महत्वपूर्ण है और अगर आप आंसर लिखते हैं और निबंध लिखते हैं तब भी आपके पॉइंट महत्वपूर्ण रहेंगे। और वैसे भी आप लोग भारत में रह रहे हैं या दुनिया में कहीं रह रहे हैं तो आप लोगों को इस तरह की रिपोर्ट के बारे में मालूम होना चाहिए। देखिए, ये हमारी प्यारी पृथ्वी और इसमें आप देखेंगे एशिया ये है और एशिया में हमारा प्यारा भारत आपको दिखाई दे रहा है। ये है हमारा प्यारा भारत। अगर अपने पड़ोसियों की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि नीचे आपका श्रीलंका देखने को मिल जाएगा, ये म्यांमार है, ये बांग्लादेश हो गया, भूटान हो गया, नेपाल हो गया, चीन हो गया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और ये बीच में आपकी यहाँ राजधानी है। ये अरब सागर हो गया, ये बंगाल की खाड़ी है, ठीक है। नीचे लक्ष्य लक्षद्वीप सागर और नीचे आप जाएंगे तो ये हिंद महासागर पूरा, ठीक है। आप जानते हैं हिंद महासागर हमारे देश के नाम पर ही एक तरह से आप कह सकते हैं इसका नाम हिंद महासागर पड़ा। तो food waste index report 2021 जारी की गई है और हाल ही में फूड वेस्ट इंडेक्स रिपोर्ट 2020 को जारी किया गया है। फूड वेस्ट इंडेक्स रिपोर्ट 2020 के, माफ करिए 2021 के निष्कर्षों से यह तथ्य सामने आया है कि घरों या फिर रेस्तरां, दुकानों में बड़ी मात्रा में खाद्य पदार्थों को बर्बाद किया जाता है, जिसकी समग्र खाद्य पदार्थों में हिस्सेदारी लगभग 17% है। आप समझ सकते हैं कि 17% कोई कम नहीं है। घर हो आपका, घर की बात कर रहे हैं या आप लोग देखते हैं होटल रेस्टोरेंट देखते हैं ना आप लोग, और आप मुझे लगता है कि आप बाहर रहते हैं, घर से बाहर रहते हैं, तो आप लोगों ने और बेहतर तरीके से देखा होगा, ठीक है। तो 17% आप समझिए कि कम नहीं है कोई, सत्तर सत्रह प्रतिशत।
और फूड इंडेक्स रिपोर्ट को कौन जारी कौन करता है, तो याद रखिए संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, जिसे आप लोग UNEP कहते हैं, और WRAP द्वारा फूड वेस्ट इंडेक्स रिपोर्ट 2021 निर्मित किया गया है, यानी कि तैयार किया गया है। और याद रहे कि WRAP ब्रिटेन स्थित एक गैर सरकारी संगठन है। तो यहाँ आपके दो संस्थान आए हुए हैं, इसके बारे में भी बात कर लेते हैं, क्योंकि इस तरह के भी आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस कई बार आ जाते हैं आपके प्रीलिम्स में, ठीक है। तो याद रखिए UNEP का पूरा नाम है यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम। इसकी स्थापना हुई थी 5 जून 1972 को। इसकी अगर आपसे मुख्यालय की कभी पूछे कि इसका मुख्यालय कहाँ है, तो इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा नैरोबी केन्या में। कहाँ है? अफ्रीका महाद्वीप में ये है आपका नैरोबी केन्या। दूसरा है आपका देखिए WRAP, जिसे आप लोग world wide responsible accredited production कहते हैं। इसका आपको अगर वो इसकी स्थापना की बात करें तो सन 2000 में हुई थी। और इसका मुख्यालय की अगर आपसे पूछे तो आपका वर्जीनिया यूनाइटेड स्टेट्स में देखने को मिलेगा, ठीक है, याद रखिए। फूड वेस्ट इंडेक्स रिपोर्ट को विकसित करने का लक्ष्य SDG के 12.3 के लक्ष्य का समर्थन करना है। और याद रखिए जो आपके सतत विकास लक्ष्य हैं इनको भी आप लोग याद रख लीजिए, क्योंकि आपके प्रीलिम्स में कई बार डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं। 17 हैं आपके सतत विकास लक्ष्य, इन्हें आप लोग रट्टा जो भी करना हो आप लोगों को कंठस्थ याद होना चाहिए, क्योंकि कई बार आंसर राइटिंग आप लोग करते हैं या निबंध लिखते हैं तब भी आप लोग वहाँ भी उपयोग होते हैं। यह वैश्विक खाद्य अपव्यय का विस्तृत अनुमान लगाते हुए अब तक का सबसे व्यापक खाद्य अपशिष्ट डेटा संग्रह और विश्लेषण और मॉडलिंग प्रस्तुत करता है। इसके साथ ही यह रिपोर्ट SDG के 12.3 लक्ष्य को पूरा करने के संदर्भ में देशों की प्रगति के मूल्यांकन हेतु घरेलू खाद्य सेवा और खुदरा स्तर पर खाद्य अपशिष्ट को मापने के लिए एक मानक संदर्भ प्रस्तुत करता है। इस पद्धति का उपयोग करके सभी देश खाद्य अपशिष्ट की रोकथाम के लिए राष्ट्रीय रणनीति के निर्माण हेतु प्रेरित होंगे, जो खाद्य पदार्थों की बर्बादी को रोकने के लिए पर्याप्त रूप से संवेदनशील होगा। इसके साथ ही वांछित दिशा में प्रगति को मापने हेतु वैश्विक स्तर पर विभिन्न देशों के बीच तुलनात्मक अध्ययन करने में यह इंडेक्स मददगार होगा। एक बात और याद रखिए, हमारी ही देश की बात नहीं है, हमारे देश में तो आप देखेंगे कि होता ही है, बाकी देशों में भी संयुक्त राज्य अमेरिका हो या बाकी देशों, इनमें भी बहुत बड़ी मात्रा में एक तरह से खाद्य एक जो भी खाना होता है ये बर्बाद जाता है। लेकिन हमारे देश की इसलिए खराब स्थिति कह सकते हैं आप लोग की, आप देखते हैं एक बहुत बड़ी संख्या हमारे यहाँ भुखमरी के कारण परेशान रहती है।
घरों, रेस्तरां और दुकानों में उपभोग के दौरान पूरे विश्व में प्रतिवर्ष सत्रह फीसदी खाद्य उत्पादन बर्बाद होता है। ये लगभग आपको देखने को मिलेगा 930 मिलियन टन। आप समझ सकते हैं कि 930 मिलियन टन खाद्य पदार्थ बर्बाद होता है। आप समझ सकते हैं कि कितना है, पूरे दुनिया की बात कर रहा हूं। खेतों और आपूर्ति श्रृंखला में होने वाले खाद्य नुकसान को मिलाने पर यह तथ्य सामने आता है कि दुनिया में एक तिहाई भोजन कभी खाया ही नहीं जाता है। आप समझ सकते हैं कि एक तिहाई खाना उपयोग ही नहीं कर पाते हम लोग, और इसे अगर हम लोग बचा सकते हैं और सही लोगों तक पहुंचाया जाए तो आप समझिए भुखमरी बहुत बड़ी हद तक कंट्रोल हो सकती है, लोग भूखे नहीं रहेंगे। ठीक है, और 2019 में बेचे गए 930 मिलियन टन से अधिक से अधिक खाद्य पदार्थों को कूड़ेदान में डंप कर दिया गया, यानी कि बर्बाद कर दिया गया। आप समझ सकते हैं कि अगर इसे कूड़ेदान में ना फेंका जाता, दूसरी तरफ जाता, तो कितने लोगों का भला कर सकता था। ठीक है, यद्यपि खाद्य अपशिष्ट को विकसित देशों की समस्या मानी जाती है, लेकिन रिपोर्ट में यह भी पाया गया कि गरीब देशों में भी खाद्य पदार्थ की बर्बादी व्यापक मात्रा मात्रा में हुई है। विकसित देशों की इसलिए बात की जाती है क्योंकि आप समझिए उनके पास पैसा है, सबके घर में एक तरह से संपन्न है, तो बर्बाद होने की कोई आप समझ सकते हैं कि नॉर्मल सी बात है। लेकिन गरीब देशों में भी अगर खाद्य पदार्थ बर्बाद होते हैं तो ये चिंता का कारण बन जाता है कि जहाँ खाना ना हो और खाना बर्बाद हो रहा हो तो एक बड़ी चिंता हो जाती है। अध्ययन में यह भी देखा गया है कि आपूर्ति श्रृंखला के दौरान घरों में ग्यारह प्रतिशत भोजन की बर्बादी हुई है, तो वहीं खाद्य सेवाओं खुदरा दुकानों में क्रमशः बर्बादी का यह स्तर पाँच प्रतिशत और दो प्रतिशत हुआ है। घरों में सबसे ज़्यादा ग्यारह प्रतिशत बर्बादी देखी गई है, क्योंकि आप जानते हैं कि एक टाइम खाना बना और आपने देखा होगा कि शाम का खाना जैसे ही खवा बचा उसे हम लोगों ने डस्टबिन में फेंक दिया है। इसी ऐसी तरह की बात की जा रही है। भारत में घरों में बर्बाद होने वाले भोजन की मात्रा प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष पचास किलोग्राम है। आप समझ सकते हैं कि कोई कम नहीं है। ठीक है, हर साल यानी कि एक साल में प्रति व्यक्ति की बात करें पचास किलोग्राम बर्बाद करता है। अमेरिका में घरों में बर्बाद होने वाले भोजन की मात्रा प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष उनसठ किलोग्राम है, जो यहाँ चीन में यह मात्रा प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष चौंसठ किलोग्राम है, यानी कि हमारे यहाँ कम है। और आप जानते हैं कि हम लोग मतलब कम भी हैं इससे, हमारी जीडीपी को देखिए आप लोग, अमेरिका और चाइना से नीचे हैं हम लोग। दक्षिण एशिया के अगर देशों में बर्बाद होने वाले भोजन की मात्रा प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष के संदर्भ में बयासी किलो के साथ अफगानिस्तान टॉप पर है। आप समझिए अफगानिस्तान गरीब देश है, फिर वही आप समझ सकते हैं कि बयासी किलोग्राम खाद्य पदार्थ एक तरह से बर्बाद होते हैं, जहां खाने के लाले पड़े हुए हैं। एक तरफ दूसरी तरफ आप देख रहे हैं बर्बाद जा रहा है। वहीं अन्य देशों में बर्बाद होने वाले भोजन की मात्रा में नेपाल आपका उन्यासी किलो और श्रीलंका में छिहत्तर किलो, पाकिस्तान में चौहत्तर किलो और बांग्लादेश में पैंसठ किलो है। इस तरह भारत दक्षिण एशिया में प्रतिवर्ष प्रति व्यक्ति खाना बर्बाद करने वाले देशों में की सूची में अंतिम पायदान पर है। और एक बात और आपको बता दूं कि इस खाने को अगर हम बचाएं तो आप समझिए कोई गरीब नहीं रहेगा, कोई भूख से नहीं मरेगा। लेकिन बचाने का कोई तरीका ही नहीं सुझाया, कोई निकालता है, कोई कोशिश ही नहीं करता है। वो कहते हैं ना कि लोग अपने कर्मों से गरीब हैं, तो वही हाल यहाँ है कि आपके पास खाना है फिर भी एक तरह से खाना बचाया ही नहीं जा रहा है। वैश्विक स्तर पर इतनी व्यापक मात्रा में खाने की बर्बादी के मायने की बात करें कि आखिर क्या मायने रखते हैं, तो आप सभी लोग जानते हैं कि इसका नुकसान तो होता ही है। पूरे विश्व में व्यापक मात्रा में बर्बाद किए जा रहे भोजन का पर्यावरण पर सामाजिक और आर्थिक रूप से नकारात्मक असर पड़ता है। आप देखते हैं कि अगर 10 किलो में 10 किलो गेहूं में काम चल रहा है तो आप कितना एक खेत में आप सोचिए कि कम ही खेत एक तरह से बुआई हो जाएगी तब भी आपका काम चल जाएगा। वरना आपने देखा है कि अगर 100 किलोग्राम गेहूं गेहूं चाहिए आपको तो आप लोग जंगलों का और सफाया करेंगे, इस तरह पर्यावरण पर भी नुकसान पहुंचता है। आप लोग देखते होंगे उसमें एक तरह से आप लोग कीटों की दवाई भी डालते हैं, उसका भी पर्यावरण पर नुकसान देखा जाता है। और सामाजिक और आर्थिक क्षेत्र में भी आपको देखने को मिलेगा कि नेगेटिव पॉइंट, इस पर नेगेटिव असर पड़ेगा, नॉर्मल सी बात है। अगर हम लोग विशेषज्ञों की बात करें तो ऐसे खाद्य पदार्थ जिनका सेवन नहीं किया जाता, अर्थात जो बर्बाद हो जाते हैं, उनका वैश्विक ग्रीन हाउस उत्सर्जन में हिस्सा 8 से 10% होता है। ये भी चिंता का कारण बना हुआ है। खाद्य और कृषि संगठन के अध्ययन के अनुसार वर्ष 2019 में कुल उनहत्तर करोड़ लोग भुखमरी के शिकार थे। आप समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी संख्या में लोग एक तरफ भुखमरी भुखमरी के शिकार हैं, दूसरी तरफ खाना बर्बाद किया जा रहा है। कोविड नाइन्टीन महामारी के उपरांत इस संख्या में और भी वृद्धि की संभावना है। और याद रहे कि यदि भोजन की बर्बादी को कम करके दुनिया में भुखमरी के शिकार लोगों की मदद की जा सकती है, और की जा सकती है, बिल्कुल सही बात है। भोजन की बर्बादी से न केवल ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन एवं भुखमरी की समस्या को दूर किया जा सकता है, बल्कि इसके मृदा संरक्षण, प्रदूषण और जलवायु परिवर्तन जैसी बेहद समस्याओं को भी कुछ हद तक दूर किया जा सकता है। देखिए, इसमें याद रखिए सरकारें कुछ नहीं उखाड़ सकती हैं। मैंने पहले भी आप, आप लोगों से कई बार बोल चुका हूँ कि स्वच्छ भारत अभियान को अगर आप लोग मोदी की सफलता कहते हैं, मोदी गवर्नमेंट या मोदी सरकार की, तो मुझे लगता है गलत है। अगर आप लोग सभी लोग भागीदार ना होते तो सरकार कभी इससे इसमें सफलता ना पा पाती। तो कोई भी काम हो, अगर सरकार के साथ आप सभी लोग मिलकर काम करते हैं तभी सक्सेस या सफलता पाई जा सकती है उस क्षेत्र में। आप लोग देखते होंगे कि आपके घर में अगर खाना बर्बाद जा रहा है तो आप आस पड़ोस देख सकते हैं, आराम से इस तरह के लोग मिल जाएंगे जिनके घर में कमी होगी, वहाँ आप लोग दे सकते हैं।
लेकिन यही है कि आप लोग सोचते होंगे कि कौन जाए देने, तो अब ये क्या कर सकते हैं आप। दूसरी तरफ आप छोड़िए, खाने की छोड़िए, आप लोग, आप लोगों ने देखा होगा कि आप लोग हर ठंड के मौसम में कपड़े बदलते रहते हैं, तो आपकी जो पुराने कपड़े हैं उन्हें भी आप लोग दे सकते हैं। ऐसे हजारों लोग मिल जाएंगे जिनके पास कपड़े नहीं हैं। देखिए जो भी वेस्ट हो आपके पास, जो खराब एक तरह से आपकी यूज में ना हो और दूसरे की यूज लायक हो, तो उन्हें दे दिया करिएगा दान, अच्छी बात है मुझे लगता है। खैर छोड़िए आप लोग इस के बारे में, यही पॉइंट आप लोग याद रखिए। इस तरह के क्वेश्चंस कई बार आपके बन जाते हैं और निबंध भी लिखने के लिए आ सकते हैं। ठीक है, भुखमरी पर आप देखते हैं कि क्वेश्चंस भी लिखने के लिए आते रहते हैं। चलिए यही आपकी कहानी इसकी थी।